Hello everyone, my name is Aditi Chaudhry, welcome to my channel अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे sentences बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे वो हर किसी में कमिया निकालता है, तुम्हें तो बस हर चीज में कमिया निकालनी है वो इसमें भी कमिया निकालेगी क्या उन्होंने तुम्हारे काम में कमिया निकाली ऐसे हिंदी के sentences जिनमें हम किसी चीज में या इंसान में कमिया निकालने के बारे में बात करते हैं इनको इंग्लिश में बोलने के लिए हम find false with something or someone का use करते हैं जिसका मतलब होता है किसी चीज में या इंसान में कमिया निकालना या कमिया ढूंडना यहाँ पर इस फ्रेज में आप with की जगह इनका use नहीं करियेगा क्योंकि find false with something or someone ये खुद में ही एक complete फ्रेज है जिसका मतलब ही होता है किसी चीज में या इंसान में कमिया निकालना तो आपको यहाँ पर with की जगह in का use नहीं करना है चली इसको लेकर sentences बनाने का rule देखते हैं इसके rule में सबसे पहले subject आता है subject के बाद subject और tense के according helping वर्बाती है इसके बाद find false with आता है और last में object noun या फिर object pronoun इन दोनों में से कोई एक आता है अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो noun आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो pronoun आएगा जैसे कि me, you, him, her, us, them और यहाँ पर यह जो find है यह main verb की तरह use होता है जो कि subject और tense के according change भी हो सकता है जैसे कि finds, found, finding चली आप कुछ examples देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए वो हर किसी में कमिया निकालता है या फिर वो हर किसी में कमिया ढूनता है तुम्हे तो बस हर चीज में कमिया निकालनी है वो इसमें भी कमिया निकालेगी तुम उसके काम में कमिया नहीं निकाल सकते you can't find false with his work उसने मेरे प्लान में कमिया निकाली she found false with my plan क्या उन्होंने तुम्हारे काम में कमिया निकाली did they find false with your work क्या वो उसमें कमिया निकाल रही थी was she finding false with it Was she finding false with it? तुम हर चीज में कमिया क्यों निकालते हो? Why do you find false with everything? अब एक सेंटेंस आपके लिए तुम्हें हर किसी में कमिया नहीं निकालनी चाहिए इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताएए आज की वीडियो में इतना ही अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ तब तक के लिए टेक कैर बाइ बाइ